नमस्कार दोस्तों, welcome to study with Neelam. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम करेंगे शुरू एक अप्रैल 2022 के daily best current affairs question. तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर फटाफट। पहला क्वेश्चन है हमारा, इंडियन ओशन नेवल सिंपोजियम से संबंधित गलत कथन का चयन करें। पहला पॉइंट है हमारा, यह एक द्विवार्षिक कार्यक्रम है। इसकी शुरुआत भारतीय सेना ने 2008 में की थी। इसका उद्देश्य हिंद महासागर क्षेत्र के तटीय देशों के बीच समुद्री तालमेल को मजबूत करना है। I O N S maritime exercise 2022 का आयोजन पश्चिम बंगाल में किया गया। तो यहाँ हमें गलत कथन का चयन करना था, तो हमारे तीनों ऊपर के जो ऑप्शन है वो सही हैं, जबकि डी जो है हमारा वो गलत है। क्यों? क्योंकि I O N S maritime exercise 2022 का आयोजन पश्चिम बंगाल में ना करके गोवा में किया गया। कहाँ किया गया? गोवा में। ओके, चलिए तो देख लेते हैं इससे जुड़े हुए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। हाल ही में I O N S maritime exercise 2022 का आयोजन गोवा अरब सागर में किया गया है। आई ओ एन एस एक स्वैच्छिक पहल है जिसका उद्देश्य हिंद महासागर क्षेत्र के तटीय देशों के बीच सामुद्रिक तालमेल को मजबूत करना है। इस पहल में क्षेत्रीय सुरक्षा को बढ़ावा देने पर ध्यान दिया गया है। यह द्विवार्षिक कार्यक्रम है जिसकी शुरुआत भारतीय सेना ने 2008 में की थी। आई ओ एन एस के अंतर्गत 24 देश आते हैं जो हिंद महासागर क्षेत्र में स्थित हैं या जिनकी सीमा हिंद महासागर से लगती है। इसमें 8 देशों को पर्यवेक्षक देशों का दर्जा दिया गया है। मानवीय मदद और आपदा राहत जैसे कामों में भी आई ओ एन एस की भूमिका सक्रिय रही है। वर्ष 2008 से ये शुरू हुआ तो 2008 से 2010 तक दो वर्षों के लिए भारत इसका अध्यक्ष था। वर्ष 2010 से 2012 तक यूएई, 2012 से 2014 तक दक्षिण अफ्रीका, 2014 से 2016 तक ऑस्ट्रेलिया, 2016 से 2018 तक बांग्लादेश, 2018 से 2021 तक ईरान और 2021 से 2023 तक जून 2021 में इसकी अध्यक्षता किसको मिल गई है? दो वर्षों के लिए फ्रांस को मिल गई है। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा सरिस्का टाइगर रिजर्व से संबंधित गलत कथन का चयन करें। तो पहला पॉइंट है हमारा, यह अरावली पहाड़ियों में अवस्थित है, बिल्कुल सही। यह भारत का पहला टाइगर रिजर्व है जहां बंगाल जहां सफलतापूर्वक रॉयल बंगाल टाइगर को रिलोकेट किया गया है, ये ऑप्शन भी सही है हमारा। सरिस्का टाइगर रिजर्व राजस्थान में स्थित है, बिल्कुल सही। यह टाइगर रिजर्व गुजरात और राजस्थान की सीमा पर स्थित है, तो गलत क्या होगा हमारा? डी ऑप्शन गलत होगा।
यहाँ पर चर्चा में क्यों आया सरिस्का अभ्यारण्य टाइगर रिजर्व? तो यहाँ पर हाल ही में पिछले तीन से चार दिनों से बहुत ही ज़्यादा भयंकर आग लग गई है, जो यहाँ पर रहने वाले जीव जंतु और जानवरों के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक स्थिति उत्पन्न कर रही है। हाल ही में सरिस्का टाइगर रिजर्व में बड़े स्तर पर आग लगने की घटना सामने आई है। यह टाइगर रिजर्व अरावली पहाड़ी रेंज में अवस्थित है। यह भारत का पहला टाइगर रिजर्व है जहां सफलतापूर्वक रॉयल बंगाल टाइगर को रिलोकेट किया गया है। तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा मतलब सॉफ्टवेयर का संबंध निम्न में से किससे है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा ए, शोध एवं विकास से जुड़ी सुविधाओं को साझा करने के लिए एक राष्ट्रीय वेब पोर्टल का ये भाग है। ओके, मतलब सॉफ्टवेयर फुल फॉर्म क्या होगा इसका? The language of technical computing. Okay, और ये किस पोर्टल पर आपको वर्क करने को मिलेगा मतलब सॉफ्टवेयर का? तो आई स्टीम पोर्टल पर। ओके, चलिए देख लेते हैं इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स। भारत में पहली बार होगा जब अकादमिक लोग मतलब सॉफ्टवेयर पर एक्सेस कर सकेंगे, ऐसा आई स्टीम पोर्टल के जरिए संभव होगा। आई स्टीम पोर्टल शोध एवं विकास से जुड़ी सुविधाओं को साझा करने के लिए एक राष्ट्रीय वेब पोर्टल है। यह शोधकर्ताओं को उपकरणों का इस्तेमाल करने के साथ ही पेटेंट्स, पब्लिकेशंस और टेक्नोलॉजी से जुड़े आउटकम्स को साझा करने का एक मंच प्रदान करता है। इसमें इसे 2020 में भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार कार्यालय ने शुरू किया था। यह कार्यालय पीएम स्टिका अर्थात prime minister science technology and innovation council के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट है, हाल ही में चर्चा में रहे हीट वेव्स से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। हीट वेव्स एक ऐसी स्थिति है जब वायु का तापमान इतना बढ़ जाता है कि वह इंसानों के लिए जानलेवा हो जाती है। बिल्कुल सही। इस भारत में इसका प्रभाव मुख्य रूप से मार्च से जून के बीच देखा जाता है। ये पॉइंट भी हमारा सही है। तो यहाँ पर उपरोक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है? तो हमारा राइट आंसर क्या होगा? सी, एक और दो दोनों। ओके, हीट वेव्स मतलब वायु का जो तापमान है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है जो इंसानों के लिए खतरनाक होती है। आईएमडी रिपोर्ट के अनुसार आगामी 2 अप्रैल तक महाराष्ट्र के विदर्भ क्षेत्र में हीट वेव्स का असर होगा। ओके, मतलब गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ने वाली है और हीट वेव्स जो गर्म हवाएं चलेंगी वो जो महाराष्ट्र के विदर्भ क्षेत्र के लोग हैं उनके जीवन के लिए खतरा उत्पन्न कर सकती है। हीट वेव से कैसी स्थिति है जब वायु तापमान इतना बढ़ जाता है कि जो इंसान है उनके लिए क्या हो जाता है, जानलेवा हो जाता है। भारत में हीट वेव्स का प्रभाव मुख्य रूप से मार्च से जून के बीच होता है।
हीट वेव्स के दौरान तापमान असाधारण रूप से बढ़ जाता है। भारत के उत्तर पश्चिम और दक्षिण मध्य क्षेत्रों में हीट वेव्स के दौरान सामान्य से अधिकतम तापमान में काफ़ी ज़्यादा वृद्धि देखी जाती है। हाल ही में लोकसभा में संविधान अनुसूचित जनजाति आदेश संशोधन विधेयक 2022 पारित किया गया। इसके अंतर्गत डोरलांग समुदाय से संबंधित नियम बनाए गए। बताइए, डारलांग जनजाति मुख्यतः किस राज्य में पाई जाती है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा ए, त्रिपुरा में पाई जाती है डारलांग जनजाति। और ये चर्चा में क्यों आई? क्योंकि हाल ही में लोकसभा में इससे संबंधित एक विधेयक संशोधन अधिनियम पारित किया गया है। हाल ही में लोकसभा में संविधान अनुसूचित जनजाति आदेश संशोधन विधेयक 2022 पारित किया गया। इसमें डारलांग समुदाय को कुकी जनजाति के उपजाति के तौर पर शामिल करने का प्रावधान किया गया है। डारलोंग त्रिपुरा की जनजाति, याद रखिएगा किस राज्य में पाई जाती है? त्रिपुरा में। यहाँ डारलोंग समुदाय की आबादी लगभग ग्यारह हजार है। कम जनसंख्या होने के बाद भी इस समुदाय के लोग काफी शिक्षित हैं और स्थानीय प्रशासन में वरिष्ठ पदों पर कार्य कर रहे हैं। याद रखिएगा किस राज्य की है डारलोंग जनजाति, तो ये है आपके त्रिपुरा की। और कुकी भी कहाँ की है? तो ये भी त्रिपुरा की है। हाल ही में छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा सुकमा जिले में रामायण पर प्रतिस्पर्धा के कार्यक्रम का आयोजन टाल दिया गया। इससे इससे संविधान का अनुच्छेद 244 एक चर्चा में आया है। यह किस अनुसूची से संबंधित है? मतलब जो अनुच्छेद है 244 एक किस अनुसूची से संबंधित है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा बी, अनुसूची पाँच से संबंधित है। अनुसूची चार में क्या दिया गया है? तो इसमें वर्णन है राज्यों की राज्यसभा में सीटों का उल्लेख। ओके, छह में क्या है? असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम जो राज्य हैं इनसे संबंधित प्रावधान किए गए हैं। ओके, अनुसूची छह में। और अनुसूची दस में क्या है? दल बदल कानून से ये संबंधित है। छत्तीसगढ़ सरकार ने हाल ही में सुकमा जिले में रामायण पर प्रतिस्पर्धा को कुछ दिनों के लिए टाल दिया है, क्योंकि सर्व आदिवासी समाज ने इस कार्यक्रम को उनके अधिकारों के खिलाफ बताते हुए प्रदर्शन किया था। विरोधकर्ता इससे पांचवी अनुसूची के तहत आने वाले जनजातीय प्रथाओं के खिलाफ बता रहे हैं। पांचवी अनुसूची का संबंध अनुच्छेद दो सौ चवालीस एक से है। अनु-, अनुच्छेद दो सौ चवालीस एक के अनुसार पांचवी अनुसूची के प्रावधान असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम को छोड़कर, क्योंकि इन चारों राज्यों का उल्लेख किसमें है? अनुसूची छह में, को छोड़कर किसी भी राज्य के अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण पर लागू होंगे।
हाल ही में चर्चा में आई 1780 में ईस्ट इंडिया कंपनी पर मैसूर की ऐतिहासिक जीत पर बनी एक पेंटिंग की लंदन में छः लाख तीस हजार पाउंड, ओके ये साउंड हो गया है, पाउंड होगा है ना, पाउंड में नीलामी की गई। यह कौन से आंग्ल मैसूर युद्ध से संबंधित है? देखो यहाँ पर पाउंड ये छः लाख तीस हजार पाउंड मतलब भारतीय रुपए की अगर हम बात करें तो छः करोड़ के समथिंग ये रकम पूरी होती है। ओके, तो ये किस से संबंधित है याद रखिएगा, राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा बी, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध से संबंधित है ये पेंटिंग। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस पेंटिंग को। ओके, तो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान जब टीपू सुल्तान ने ईस्ट इंडिया कंपनी पर विजय प्राप्त की थी तो उसके बाद उन्होंने इस पेंटिंग को बनवाया था और अब इसकी कीमत कितनी हो गई है, छः करोड़ में इसकी बिक्री हुई है, नीलामी हुई है। 1780 में ईस्ट इंडिया कंपनी पर मैसूर की ऐतिहासिक जीत पर बनी एक पेंटिंग हाल ही में लंदन में छह लाख तीस हजार पाउंड में नीलाम की गई। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के एक हिस्से के रूप में 10 सितंबर 1780 को पोलिलूर की लड़ाई हुई थी। लड़ाई के एक विजुअल रिकॉर्ड के रूप में और अपनी जीत का जश्न मनाने के लिए टीपू सुल्तान ने सत्रह सौ चौरासी में पोलिलूर की लड़ाई की एक पेंटिंग बनवाई थी। इसे श्रीरंगपट्टनम में दरिया दौलत बाग के लिए एक बड़े भित्ति चित्र के हिस्से के रूप में बनवाया गया था। दूसरे मैसूर युद्ध के दौरान टीपू सुल्तान ने कर्नल जॉन ब्रेथवेट को हराया था। नेक्स्ट है, हाल ही में चर्चा में आई बामियान बुद्ध की मूर्तियाँ निम्न में से किस देश में स्थित है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा अफगानिस्तान। ओके, कहाँ स्थित है ये? अफगानिस्तान में। हाल ही में अफगानिस्तान में तालिबान ने कहा है कि वह मैस आयनक में प्राचीन बामियान बुद्ध की मूर्तियों की रक्षा करेगा। जबकि आपको याद हो तो 2001 में ये तालिबान के द्वारा ही बुद्ध की इन प्रतिमाओं को तोड़ा गया था, क्योंकि इस्लाम में जो बुद्ध प्रतिमा है वो प्रतिबंधित है, इसलिए इन्हें तोड़ दिया गया था। बामियान का पहला उल्लेख पांचवी शताब्दी में चीनी स्रोतों में देखने को मिलता है। बुद्ध की दो विशाल आकृतियाँ वहाँ चौथी और पांचवी शताब्दी में बनाई गई थी। जो चौथी शताब्दी में सबसे बड़ी प्रतिमा बनाई गई थी ये थी 175 फीट ऊंची और दूसरी थी 120 फीट ऊंची। याद है कि 2001 की शुरुआत में देश के तत्कालीन सत्ताधारी तालिबान ने मूर्तियों को नष्ट कर दिया था, मतलब बुद्ध की जो मूर्तियां थी उन्हें तोड़ दिया गया था। और इन्हीं बुद्ध की तोड़ी गई मूर्तियों जिस क्षेत्र में स्थित है इन्हें क्या कहा जाता है? बामियान। ओके, तो इस क्षेत्र और पुरातात्विक अवशेषों को यूनेस्को द्वारा 2003 में विश्व धरोहर स्थल की सूची में नामित किया गया था। तो ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। और हाल ही में तालिबान ने कहा है, जो अफगानिस्तान में कब्जा किया हुआ है, इन्होंने कहा है कि अब हम इस क्षेत्र की रक्षा करेंगे। अपनी विश्व स्तर पर एक अच्छी इमेज क्रिएट करने के लिए तालिबान ये सब कर रहा है।
नेक्स्ट है, हाल ही में चर्चा में आए भारत चीन द्विपक्षीय व्यापार में वृद्धि से संबंधित कथनों में से गलत कथन का चयन करें। तो पहला पॉइंट है, वर्ष 2021 में भारत चीन द्विपक्षीय व्यापार जो है द्विपक्षीय व्यापार एक सौ पच्चीस दशमलव बासठ अरब अमेरिकी डॉलर पर पहुँच गया है, बिल्कुल सही। भारत से चीन को होने वाले निर्यात बढ़कर अट्ठाईस दशमलव तीन प्रतिशत यूएस डॉलर तक पहुँच गए हैं, वेरी ये भी बिल्कुल सही है। जबकि चीन से भारत को होने वाला आयात 97.59 यूएस डॉलर हो गया है, ये पॉइंट भी हमारा सही है। हमें देखना है गलत कथन। वर्ष 2021 तक भारत चीन का पांचवा सबसे बड़ा व्यापार भागीदार था, तो ये हमारा गलत पॉइंट है। ओके, कितना था? पांचवा नहीं था, चौदहवां सबसे बड़ा व्यापार भागीदार था भारत चीन का। वर्ष 2021 में भारत चीन द्विपक्षीय व्यापार तिरतालीस दशमलव इकतीस प्रतिशत से बढ़कर एक सौ पच्चीस दशमलव बासठ अरब अमेरिकी डॉलर पर पहुँच गया है। भारत से चीन को होने वाले निर्यात चौंतीस दशमलव अट्ठाईस प्रतिशत से बढ़कर अट्ठाईस दशमलव तीन प्रतिशत यूएस डॉलर तक पहुँच गए हैं। ओके, कितना? अट्ठाईस दशमलव तीन प्रतिशत यूएस डॉलर से बढ़कर चौंतीस दशमलव अट्ठाईस प्रतिशत बढ़कर पहुँच गए हैं। जबकि चीन से भारत को होने वाला आयात छियालीस दशमलव चौदह प्रतिशत से बढ़कर ninety seven point fifty nine US dollar तक पहुँच गए हैं। उपरोक्त रिपोर्ट के अनुसार 2021 तक भारत चीन का चौदहवां सबसे बड़ा व्यापार भागीदार था। 2021 तक की बात हो रही है रिपोर्ट के अनुसार। इसके अतिरिक्त यह चीनी उत्पादों के लिए आठवां सबसे बड़ा निर्यात गंतव्य है। कौन? भारत। और चीन का चौबीसवां सबसे बड़ा निर्यातक देश भी है। वर्ष 2021 में भारत ने चीन को मुख्य रूप से लौह अयस्क, भारत ने चीन को भेजा था। ओके, लौह अयस्क, हीरा, एल्यूमिनियम और रिफाइंड कॉपर कैथोड का निर्यात किया है। तो ये पॉइंट भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष international transgender day of visibility कब मनाया जाता है? तो राइट आंसर होगा हमारा डी, 31 मार्च को मनाया जाता है। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय ट्रांसजेंडर डे ऑफ विजिबिलिटी 31 मार्च को मनाया जाता है। अमेरिका से पहली बार 2009 में यह मनाना प्रारंभ किया गया था। इसका उद्देश्य ट्रांसजेंडरों के साथ होने वाले भेदभाव को रोकना तथा उनके अधिकारों के प्रति जागरूकता उत्पन्न करना है। देश में, हमारे देश में ट्रांसजेंडरों के लिए जो पहली यूनिवर्सिटी बनाई गई वो कहाँ पर है भाई? याद रखिएगा, कुशीनगर उत्तर प्रदेश में है। ओके, तो याद रखेंगे। यहाँ पर बुद्ध को क्या प्राप्त हुआ था? महापरिनिर्वाण। ओके, तो ये पॉइंट भी आप याद रखेंगे, कुशीनगर में महापरिनिर्वाण मतलब उन्होंने किसको ज्ञान अपने मतलब जीवन का त्याग किया था। ओके फ्रेंड्स, तो ये था आज का हमारा करंट अफेयर्स। आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। लेक्चर पसंद आता है वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आप हमें सभी डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thanks for watching and take care.